तो नास्ट वीडियो में हमने अवरेडी देच यूआ है जैंगो अलिटल बिट इंप्रोडशन सो इन इस वीडियो में आपको बताऊंगा डैस्ट आप आद्वार्मेंट नस of environment YEARS कैसे हम और इस वीडियो में उस आप्रोशन अंसे ओलाना है बना रहे हैं न वे ला अप्रोच कर रहा हूँ अगर आप कोई और वेडी ये चीजे पता है ही मैं क्या सर्वर कैसे बन कर रहा हूँ ये प्योजेट कैसे बना रहा हूँ तो आप ये वीडियो इस्किप कर सकते हूँ मैं ये वीडियो फॉर्म बिग्रस के लिए बना रहा हूँ section 1 okay so by the way number 2 windows users अगर मैं यहां Linux यूज कर रहा हूँ 99% आप विंडोस में भी यूज करना है so let's get started हमें क्या करना है just a second okay so सबसे बहले मैं इस वीडियो में गैंगो प्रोडेक्शन अबाले में बताऊंगा या आप कौन सा environment यूज कर सकते हूँ obviously आप बहुत सारा confusion and starting में क्या यूज करें कैसी यूज करें हमसे भी वीडियो और फॉलो करने लगा है but open the mind यह वीडियो अदेमाग को लेगा for the English okay so minimum requirement गैंगो फिजेट बना लिए पहली अप्रोच इस section में पहली अप्रोच है minimum requirement at least means आप इस पाइट आप computer होना चाहिए okay computer में python 3 install होना चाहिए pip install django ले आ चाहिए version math 2.2 और मेरी बता चोका है but django installed होना चाहिए python installed होना चाहिए वह मैं आने वाले section में बताऊंगा okay so cmd और टर्मिलर बार अगर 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 आपने टर्मिलर बेसिक नहीं नहीं देए और वीडियो मेरी प्लेलिस है लीनुक्स के उपर आप क्या हो तो आई overview ले सकते हो कैसे file system work करता है cmd and terminal basic command line आने किए हम server जो यूज करते हैं हम server use करेंगे कहां पर which is inside terminal okay suppose अगर मैं आदेश्टॉप जस्टाप जस्टाप जस्टाइड कैलूलेटर प्रोजेट्ट मैं इस बड़ा कर आऊ यह कौन सी डाइट्वी है यह कौन सा फूल्डर है डाइट्वी इस फूल्डर यह कैलूलेटर प्रोजेट्ट है मैं ls रवाद हूं manage.py manage.py one server हम लोग हर बाद जैंगो प्रोजेट्ट ने इस्टार्ट कन दे से पहले I mean टैस्क कन दे से पहले server on करना पड़ता है number one point to be noted PHP जो एक coding language है अगर आपको already उस knowledge है तो PHP में आपको अलग से Apache एक web server है उसो यूस करना पड़ता है उसो installed करना पड़ता है फिर दवाना पड़ता है Apache start 8080 बट django जैसे इमेर ब्रेक्स और दीवारे मैंने दोलो अडिफर्स बता चुका है जैंगो 2020 में अल्वेडी मतलब जैंगो 2020 आइचिंक 10-5 से विलीज हुआ है बट जैंगो ने अल्वेडी इंविल्ट server हमें दिया है बट यह local server होता चाहे वाट इस दिस दिस लोकल server where it is this 127.0.0.1 इसा मतलब हो एक लोकल होस्त हर बड़ी वेबसाइट जितने भी बड़ी वेबसाइट हो पहले आप अपने computer में बनाते हो local host से उसको testing करते हो आप देखने हो जाब वो सही है जाब वो सही है पहले internet में डाले इन्हीं server लेना पड़ता है बट पहले आप अपने computer में चेख करते हो इसलिए यह development server हम लोग को मिला गया है जैंगो में pre-installed हमें कुछ भी इंस्टालेशन इसलिवर नहीं है okay so cmd और टर्मिलर में हम लोग को हर बार यह command लेना पड़ेगा server चालू करने के लिए okay python3 manage.py one server by the way windows user या python3 data लेंगे वोसे python लेंगे okay और by the way यह manage.py आपको terminal से वह terminal हो चाहे वह हो which is cmd आपको सिर्फ यहाँ जाना है उस folder में right click open terminal here या फिर open cmd here आपको से वित्ता करना है यह command चले आएगा okay और second thing which is this किसी भी jango project उस start करने इलिए हम लोग लेना पड़ता है jango hyphen admin hyphen admin start project and project anam project anam कोई सभी project anam हो आप कितने भी बड़े project में चले जाओ online देख लो project ऐसे ही start होता है jango admin एक command है जो इहां में jango installation एक बाद मिलता है cmd of windows और लेना सम्में से मैं यह start project इस argument है जो हम pass कराते है project अनाम हमारे उपर रहता है और मैंने हाद में रहता हूँ है which is settings यह सब में same रहता है तो ultimately क्या हो गया मैं ultimate option बता रहूँ आपको हमेशा jango admin start project और project अनाम जो project से हमेशा ऐसे ही start होते हैं ऐसे ही बनते हैं okay so tax editor सबसे most important concept according to me मैं हाली करता हूँ normal tax editor यह जगे है आप ऐसे tax editor लो जो colors दिखाते हैं जो indentation दिखाते हैं obviously basic knowledge of python indentation दिखाते हैं संदर्ख्वी मतलब sidebar अगर मैं यह sidebar जो आ रहा है यह हाली documentation करता है कि यह और colorful दिखाएगा imagine अगर एक tax editor है जिसमें colors नहीं दिखा रहा है और एक tax editor है जिसमें colors दिखा रहा है आपको कौन साच लगेगा okay so यह आप में python जो inbuilt syntax है उसका color आए एक nut 3 आजाए और उसमें आप multiple multiple tabs खोले और for example settings.py में और खोले तो settings.py है urls.py है तो ऐसा फैसिलिटी एक लिस्ट वह प्रोवाइट करें autocomplete best option beginners के लिए मैं बोलूँ का ऐसा tax editor लाओ जिसमें autocomplete autocomplete support करता है autocomplete जब आप file import करते हो तो already वह बहुत सारे suggestions दे देता है okay और by the way जिसको करना है वह बोलते हैं जिसको करना है वह करी से कर लेता है तो आप normal notepad में भी जाएंगो एक बना सकते हो ultimately level में बता रहा हूं एक folder रहता है उसमें file रहती है और उस अदर ऐसे कुछ folders रहते हैं तो आप no notepad से भी बना सकते हो बना चर्ट करों करता है या आपने दूरना बहुत आसान हो जाता है कि आप अच्छा tax editor से start करो क्यों जाए और by the way मैं जो मेंड करता हूं documentation करता है Adam tax editor इसमें auto complete भी है सब कुछ है में some land tax ultimate tax editor और मैं used कर रहा हूं my favorite Wim tax editor okay who is a browser or going for any one of us a million and I look on host code and 8,000 okay now second approach what a pally approach you have terminal terminal a use girl which is this or is a bar terminal Messiah command download by by year download by turn value dot we by one server okay or Django project is not conditionally but now trying to understand IDE what is IDE integrated development environment so it's going to need some I don't know that your commandogen is better right here that can be an alternative code you have to the gum from dollar oil Comics these from other options no such a other end user interface can use उ rests the mouse team and may o pally command огром master cann we will build it in which this package you have to use this or adjust it from to all terms of furniture in which other services you have another where the user interface can be used that at all whatever means use your is open for Authentable ๋ two यह भी Drot3 support करता है और यह भी Auto complete support करता है और Terminar by the way इसमेh attach भी रहत है निचे यहां चाह पे Terminara आपको new again नारे लिए अप्रोच है और वह भी Approach Even unserem version approach भी approach है दोनों सेम है, पर यहां पर तरफे एश्राफर बहुत जादा है आपको यह बार बार यह सब चलाने ही जरुबत ली एट वाइस का नाम दिया गया है Integrated Development Environment यह उसी काम इलिये बना है और जस अगें मैं रेंड करता हूँ Visual Studio video भीशली यह जिस्पेंज करता हूँ है यहाँ आप नहीं आपकेंज में बाइच अणाम नहीं ही इघ कंछ बड़ने वह कुछ बड़ने दष काम वो ईस्टाल करतेगा यहाँ नहीं अगय आप बादalen इंचान वहुए इसवा इचलान वह ऐन बिद्न इंड करतेगा बड़नी यह बहुत सारे हैं यह बैस हैं और बेस लेवल और वेडि में बता कि अबड़ा आइडी हो अल्टीमेटली सब यही कमाड्स यूज करते हैं जो मैं टर्मिलर अंदर यहर बितने और वो रहें दर बटन दबाते हैं अंदर यह र्सला करें । इसे ही अच्छा दिन अब इस आई सबसे बड़ा वैक्स ही है इसा बिंगलेग्ल अईसा बिंगलिंग लेवल हम दो बहुत कुछ सीच सकते हैं कमाड लाई से सबस्पोर्स अगर मैं ओ टॉम्लियर यूज करना है मैं ओ करें ये लिए सिस्टम समझ वहाएगी मैं ओ करें लियस कमाड या फिर डिया कामाट इड विड्व समनना पड़ेगा मैं नई चीज़ समझेंगा मैं फाइल पास समझेंगा बट आई डी इइ इन सब चीजों को बहुत बहुत दूर ले जा लेता है अलग टाइप एर्र आते हैं तो आपने लेंडिंग ऑपर्शुरिटी थोड़ी सी काम हो यह लेखना पड़ेगा ओके तो बेस लेवल अगा व बेस बनाना है तो मैं वेड्मेंट कर ओ मेरा प्रोच मैं टर्मिलर यूस करूंगा विम एडिटर यूस करूंगा और ब्रावजर यूस करूंगा ओके बट आप अप प्रोच आई डी आप इंस्टाल कर सकते हो और या 5 मेरा प्रोच शसर लो CPMD फूस्स टाइडड़ यूस बटज यूस कर दूजर प्रोच अप्रोच इड़ो अप्रोच श yrमें लोगं ऑाफ जलख